था। इस विश्व में जितनी भी लड़ाइयाँ हुई हैं और जो राजा किसी अन्य राज्य को जीत लिया है तो उस लड़की को यौन दासी बनाता था वो लोग, मतलब उनके साथ सेक्स स्लेव किया जाता था, उनको पकड़ के नंगा घुमाया जाता था, लेकिन लड़कों को, सैनिकों को, उन लोगों को मार दिया जाता था। पता है क्यों? क्योंकि ये दर्शाता था कि हम तुम्हारे राज्य के नए मालिक हैं। तो आप समझिएगा कि इस तरीके से पहले से ही बात को किया गया है।
अभी हम आप देख लीजिए महाभारत में क्या हुआ था, द्रौपदी की साड़ी उन उन लोगों ने खोल दी थी और ये उनका रिवेंज था कि तुम्हारे घर की औरत को हम बर्बाद करेंगे। और ये तो उस समय की बात है, उसके बाद भगवान इंटरवीन किए थे, लेकिन अभी के टाइम टाइम में तो जो हमारे जो लीडर्स हैं उन लोगों का काम होना चाहिए था, उन्होंने ऐसा किया नहीं।
लड़का को मार दिया गया लेकिन लड़की को नंगा घुमाया गया। आप समझिए इस बात का अंतर समझाते हैं। हमको लगता है किसी को गोली मारना कोई दिक्कत की बात नहीं है, गोली मारता आदमी मर जाता है, लेकिन किसी को नंगा घुमा दीजिएगा तो वो जिंदगी भर जी नहीं पाएगा, वो लड़की मुंह नहीं दिखा पाएगी।
सबसे पहली बात तो हमको समझ नहीं आ रहा कि हम इस पे बोले क्या, क्या ही बोला जा सकता है। इतना गंदा, इतना घिनौना।
ये एक अफवाह फैला था, अफवाह फैला था कि मैं कुकी लोगों ने ऐसा कुछ गलत कर दिया है, इसीलिए meitei लोग घुस के आ गए। और सुनिए अफवाह क्या फैला कि एक लड़की का डेड बॉडी को प्लास्टिक में लपेट कर एक फोटो वायरल किया गया। वो फोटो 2019 का है, वो फोटो दिल्ली का है और दिल्ली में एक लड़की का मर्डर उसके घर वालों ने किया था। उस फोटो को फैलाकर कहा गया कि कुकी लोगों ने यह काम किया है meitei लोगों के साथ। अब meitei लोग पढ़े तो वो पागल हो गए। अब वो कुकी लोग का गांव ढूंढने लगे। अब वो कुकी के गांव में ढूंढा तो गांव भाग गया, पुरुष मिले तो उनको गोली मार दी गई। लेकिन हमको लगता है कि अगर गोली मार दिया था तो चलो भाई इसका इज्जत बच जाता। गोली मारना भी ठीक नहीं है संवैधानिक तौर पर, ऐसा नहीं है कि हम पर केस हो जाए, लेकिन आप समझिएगा कि उन लड़कियों को नंगा किया गया।
हमको लगता है कि कानून नियम सब बहुत बन चुका है, कानून नियम वगैरह हमेशा बनता रहता है। अरे प-, प-, जो पॉक्सो एक्ट बना वो इतना स्ट्रिक्ट है, अब उससे स्ट्रिक्ट क्या बनाया जाएगा? अगर ऐसा नियम तो हम ला नहीं सकते हैं तालिबान के जैसे कि इसको पकड़ो हम गोली मार देंगे, इसलिए नहीं ला सकते हैं क्योंकि हो सकता है कि हमारे ऊपर कोई गलत इल्जाम लगा तो हम गोली मार देंगे। तो कानून कहता है कि प्रूफ करने का चांस तो दिया जाएगा कि तुम सही हो कि गलत हो, लेकिन हाँ जहां प्रूव हो रहा है, सब कुछ दिख रहा है, उसमें देरी नहीं होनी चाहिए।
उससे भी खतरनाक क्या था, हम सुबह खबर किए हैं कि पुलिस की गाड़ी से निकाल कर नंगा किया गया और पुलिस वहां पर देख रही थी। हम लोग सुनते हैं कि जो मतलब वर्दी पहनता है, आर्मी का हो पुलिस का हो, तो उसके अंदर इस बात का जज्बा रहता है कि हमारा सरवा काट दीजिए, लेकिन फिर भी हम अपने आदमियों का रक्षा करेंगे। अब आदमी मतलब देशवासी हो गया और जो पुलिस वाला है उसका राज्यवासी हो गया, जिलावासी हो गया, थानावासी हो गया, लेकिन पुलिस के सामने उसको निकाल दिया गया।
ये चीज़ के बाद भी अगर ये लोग इतने टेकन बैक हैं कि नहीं ठीक है आराम से करते हैं, तो यहाँ पे कुछ लॉ एंड ऑर्डर का बात ही नहीं रहता, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर तब अप्लाई होता है ना जबकि पुलिस वाले लोग के सामने अगर ऐसा हुआ नहीं होता तब, जब वो लोग अपने में लड़ भिड़ के ऐसा कर दिए होते तब। लेकिन पुलिस बैठी हुई है, पुलिस कुछ कर नहीं पा रही है, कैसी निहत्थी पुलिस है ये। और ये लोग जो पिछले कई सारे ऐसे फॉर्मर प्रोफेसर्स हैं, लीडर्स हैं जो कि रिटायर्ड एडवोकेट्स हैं, उन लोग ने कहा कि ये फेलियर लॉ एंड ऑर्डर का सबसे पहले है।
सेना का दिक्कत क्या है कि अगर ये पावर एक्ट अगर जो स्पेशल है इसको गवर्नमेंट लागू कर देगी, जो मणिपुर में कल तक लागू था, कल तक मतलब कि कुछ महीना पहले तक, लेकिन केंद्र सरकार को लगा कि अब पूरा माहौल शांत हो रहा है तो धीरे धीरे एक एक इलाके से उसको हटाया जाने लगा। उसके बाद माहौल बिगड़ा। अब वो नियम लागू था तो क्या होता था, सेना के ऊपर कोई सवाल नहीं उठा सकता है। हम सड़क पर चल रहे हैं, सेना का जवान हमको गोली मार दिया, हमारा कोई औकात नहीं है, कोई हैसियत नहीं है कि हम जाकर किसी भी कोर्ट में, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो चाहे वो हाई कोर्ट हो, कहीं।
मोहित जी खबर किए थे कि कुकी और meitei अलग अलग समुदाय के लोग अलग अलग पुलिस में है, तो कुकी वाला कुकी से पुलिस वाला कुकी वाला कुकी पुलिस वाला कुकी थाना लुटवा रहा था, meitei पुलिस वाला meitei थाना लुटवा रहा था। यहाँ पे एक और बात गौर करिएगा, हम लोग बात करते हैं कि बिहार में बड़ी जातिवाद है, बहुत हम लोग चिल्लाते हैं, जातिवाद विश्व के हर कोने में है। यहाँ छोड़ दीजिए, ब्रिटेन में भी है, पता करिएगा वहां के राजनीति में कौन किसको वोट देता है।
लॉ एंड ऑर्डर के तहत होना होता तो ये बहुत पहले हो गया रहता। और निर्भया के वक्त जब यही बीजेपी की सरकार इतना चिल्ला चिल्ला के कह रही थी, रोड पे सब लोग धरना दे रहे थे, तो आज ये सारे लोग इसमें कितनी सहजता से बात कर रहे हैं, कितने आराम से ये लोग सामने आए हैं। और मुझे तो इसमें ये भी याद आ रहा है कि जितने भी पत्रकार लोग बैठ के ट्वीट कर रहे थे, मीम्स डाल रहे थे कि ज्योति मौर्य चली गई पति को छोड़ के, तो पति पत्नी को किचन में रखो, वो लोग के वॉल पे मुझे नहीं दिखा कि इसके मतलब इसके एवज में उन्होंने कुछ लिखा हो ऐसा कि जिससे कि आपको लगे कि आप महिलाओं के साथ हैं। तो मुझे तो लगता है इन सबकी मानसिकता कहीं ना कहीं दबी दबी ऐसी है कि आपको कोई फर्क नहीं पड़ता इतने बड़े मुद्दे से। और ऐसे लोगों के लिए सजा लॉ एंड ऑर्डर में मेरे ख्याल से तो नहीं बचा है, क्योंकि अगर बचा होता तो फिर अभी तक मिल गया होता और ऐसा होता ही नहीं।
सबसे पहले तो महिलाओं को समझा जाता है कि घर की इज्जत होती है। जब भी कुछ होता है तो कहा जाता है कि उनके घर की बेटी उठा लो। आप आमतौर पे भी अगर गांव में जाएंगे तो कोई किसी को पैसा दिया रहता है तो कहता है कि अपनी बेटी को भिजवा देना, यानी वो उसकी इज्जत उतार रहा है। तो उसी तरीके से ये घटना मणिपुर में अभी जो हुई है, इसके पहले बिहार में हुई थी। 2018 में आरा में हुआ था ये घटना। एक लड़के का शव मिला था रेड लाइट एरिया में, उसके गार्जियन रेड लाइट एरिया में जाते हैं, एक महिला को पूरा कपड़ा उसका खुलवा के पूरे मार्केट में घुमाते हैं, वीडियो बनाते हैं, लाइव वीडियो करके Facebook पर लाइव करके और पूरा दिखाते हैं। उसके बाद तुरंत केंद्र सरकार जो है वहाँ की सरकार बिहार सरकार को कहती है कि एक्शन लीजिए।
छप्पन इंच की छाती में छेद होते होते अठहत्तर दिन लग गए मगरमच्छ को फोड़ो डालकर। मतलब कहते हैं ना कि मोदी जी कहते हैं कि हम बहुत बड़े मतलब शासक हैं, तो उनके उनका छप्पन इंच का छाती में छेद होते हुए अठहत्तर दिन लगा, उनासीवा दिन वो बयान दिए और सुप्रीम कोर्ट बोला तो, तो हमको लगता है कि सबको मतलब जस्टिफाई कुछ लोग हैं जो अभी भी Facebook पर जाकर देखिए कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि सेना को महिलाओं ने रोक लिया, तो क्या सेना को महिलाओं ने रोक लिया तो उसका उसको नंगा करेगी और सेना देखेगी?
ये
Manipur में जो हुआ वो पूरे देश को झकझोर कर रख चुका है। वहां दो महिलाओं को नंगा किया जाता है, पूरे गांव में घुमाया जाता है, उनके साथ दरिंदगी की जाती है और वहां पर लोग तमाशा देख रहे होते हैं। दो महीने पहले ये सब कुछ हो चुका है और दो महीने बाद अब जब वीडियो सामने आया है, उस पर बवाल हुआ तो वहां के जो मुख्यमंत्री हैं उनका कहना है ये एक मामला नहीं है, ऐसा बहुत सारे मामले वहां होते रहते हैं। उसके बाद अब सवाल ये है कि इसकी जिम्मेदारी कौन लेता है। महिलाएं सुरक्षित नहीं है और महिलाएं नहीं बल्कि पुरुष के साथ भी हो सकता है। कल को पुरुष को भी कोई नंगा करके घुमा सकता है और उसके बाद जब सरकार से पूछा जाएगा तो वो बोलेगी कि हम उस पर धीरे धीरे कार्रवाई कर रहे हैं। अब हम सवाल ये करना चाहते हैं हमारे डेस्क पर बैठे हुए लोगों से कि इसकी जिम्मेदारी कौन लेता है, क्या सरकार की ये गलती है या फिर हमारे समाज की गलती है। इसी मुद्दे पर चर्चा होगी, मगर उसके पहले नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे स्पेशल सेगमेंट जिसका नाम है श्श्श्श बोलना मना है और मैं आपके साथ वंदना पांडे। सबसे पहला सवाल प्रशांत आपसे रहेगा कि जो Manipur में हुआ वो बेहद ही शर्मनाक था, तो क्या अब उसके बाद जो भी लोग संस्कृति की बात करते हैं या जो सरकार बात करती है कि हमारे देश में बेटियां सुरक्षित हैं, वो अब क्या कर रही है? क्या धरना प्रदर्शन हो रहा है, क्या उसके लिए समाधान निकाला जा रहा है और क्या इसके बाद लड़कियां खुद को सुरक्षित महसूस करेंगी, बाहर निकलेंगी निडर होकर?
इसमें दिक्कत क्या है समझिएगा, हमको बैलेंस वैलेंस करना नहीं आता है। एक बात समझिएगा, लड़का को मार दिया गया लेकिन लड़की को नंगा घुमाया गया। आप समझिए, इस बात का अंतर समझाते हैं। हमको लगता है किसी को गोली मारना कोई दिक्कत की बात नहीं है, गोली मारता आदमी मर जाता है, लेकिन किसी को नंगा घुमा दीजिएगा तो वो जिंदगी भर जी नहीं पाएगा, वो लड़की मुंह नहीं दिखा पाएगी। आप गौर करिएगा, सरकार का ये नियम है ब्रॉडकास्ट मिनिस्ट्री का कि किसी लड़की के साथ गलत होता है तो उसका चेहरा और उसका नाम हम लोग मीडिया में दिखा नहीं सकते हैं। जितने लोगों ने दिखाया है, कोई पॉपुलर केस हुआ है तो उनको नोटिस गया है, बाकायदा कई ऐसा एग्जाम्पल है कि भारत में कार्रवाई हुई है कई पत्रकारों पर। क्यों? क्योंकि गोली मार दिया तो मर गया, वो जीवन में जिंदा नहीं है। लेकिन किसी लड़की को लंगटे घुमा दीजिएगा नंगा तो उसके बाद कहाँ जाएगी, किसको अपना मुंह दिखाएगी? उसके बाद आज सुबह सुबह एक पोस्ट पढ़ रहे थे, कल रात जब मालूम पड़ा कि टॉपिक है तो बड़ा अच्छा समझाया गया था। इस विश्व में जितनी भी लड़ाइयाँ हुई हैं और जो राजा किसी अन्य राज्य को जीत लिया है तो उस लड़की को यौन दासी बनाता था वो लोग, मतलब उनके साथ सेक्स स्लेव किया जाता था, उनको पकड़ के नंगा घुमाया जाता था, लेकिन लड़कों को, सैनिकों को, उन लोगों को मार दिया जाता था। पता है क्यों? क्योंकि ये दर्शाता था कि हम तुम्हारे राज्य के नए मालिक हैं। तो आप समझिएगा कि इस तरीके से पहले से ही बात को किया गया है। अरे भाई, अगर आप बहुत तथ्य में जाएंगे ना तो हुआ ये था कि एक अफवाह फैला था, अफवाह फैला था कि मैं कुकी लोगों ने ऐसा कुछ गलत कर दिया है, इसीलिए meitei लोग घुस के आ गए। और सुनिए, अफवाह क्या फैला कि एक लड़की का डेड बॉडी को प्लास्टिक में लपेट कर एक फोटो वायरल किया गया। वो फोटो 2019 का है, वो फोटो दिल्ली का है और दिल्ली में एक लड़की का मर्डर उसके घर वालों ने किया था। उस फोटो को फैलाकर कहा गया कि कुकी लोगों ने ये काम किया है meitei लोगों के साथ। अब meitei लोग पढ़े तो वो पागल हो गए। अब वो कुकी लोग का गांव ढूंढने लगे। अब वो कुकी के गांव में ढूंढा तो गांव भाग गया।
पुरुष मिले तो उनको गोली मार दी गई, लेकिन हमको लगता है कि अगर गोली मार दिया था तो चलो भाई इसका इज्जत बच जाता। गोली मारना भी ठीक नहीं है, संवैधानिक तौर पर ऐसा नहीं है कि हम पर केस हो जाए, लेकिन आप समझिएगा कि उन लड़कियों को नंगा किया गया। उससे भी खतरनाक क्या था, हम सुबह खबर किए हैं कि पुलिस की गाड़ी से निकाल कर नंगा किया गया और पुलिस वहां पर देख रही थी। हम लोग सुनते हैं कि जो मतलब वर्दी पहनता है, आर्मी का हो पुलिस का हो, तो उसके अंदर इस बात का जज्बा रहता है कि हमारा सरवा काट दीजिए, लेकिन फिर भी हम अपने आदमियों का रक्षा करेंगे। अब आदमी मतलब देशवासी हो गया और जो पुलिस वाला है उसका राज्यवासी हो गया, जिलावासी हो गया, थानावासी हो गया, लेकिन पुलिस के सामने उसको निकाल दिया गया। मोहित जी खबर किए थे कि कुकी और meitei अलग अलग समुदाय के लोग अलग अलग पुलिस में है, तो कुकी वाला कुकी से पुलिस वाला कुकी वाला कुकी पुलिस वाला कुकी थाना लुटवा रहा था, meitei पुलिस वाला meitei थाना लुटवा रहा था। यहाँ पे एक और बात गौर करिएगा, हम लोग बात करते हैं कि बिहार में बड़ी जातिवाद है, बहुत हम लोग चिल्लाते हैं, जातिवाद विश्व के हर कोने में है। यहां छोड़ दीजिए, ब्रिटेन में भी है, पता करिएगा वहां के राजनीति में कौन किसको वोट देता है। लेकिन इन सबसे ऊपर उठकर अगर इस पर बात किया जाए तो विश्व का सब, मतलब आज एक टेलीग्राफ अखबार है, मतलब हम क्या बोले, हमको आंसू आ गया वो हेडलाइन पढ़ के, वो लिखा था कि छप्पन इंच की छाती में छेद होते होते अठहत्तर दिन लग गए मगरमच्छ को फोड़ो डालकर। मतलब कहते हैं ना कि मोदी जी कहते हैं कि हम बहुत बड़े मतलब शासक हैं, तो उनके उनका छप्पन इंच का छाती में छेद होते हुए अठहत्तर दिन लगा, उनासीवा दिन वो बयान दिए और सुप्रीम कोर्ट बोला तो, तो हमको लगता है कि सबको मतलब जस्टिफाई कुछ लोग हैं जो अभी भी Facebook पर जाकर देखिए कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि सेना को महिलाओं ने रोक लिया, तो क्या सेना को महिलाओं ने रोक लिया तो उसका उसको नंगा करेगी और सेना देखेगी? ये सेना को महिलाओं ने रोका ये अलग मुद्दा है, लेकिन महिलाओं को नंगा करके घुमाना हमको लगता है कि इस देश के हर आदमी को कम से कम दस दिन खाना नहीं खाना चाहिए। बिहार के आदमी को खाना नहीं खाना चाहिए, महाराष्ट्र के आदमी को खाना नहीं, और वो खा रहा है तो बदतमीज है। और ऐसा समाज हम हारे और नहीं, हम लोग मतलब हम लोग पिशाच हैं। आपने एक लड़की को ढाल बनाया और उस लड़की का बयान है, पत्रकार गई थी, एक महिला पत्रकार ही है टाइम्स ऑफ इंडिया की, उनको लड़की ने कहा कि हमको बोला कि जिंदा रहना है तो कपड़ा खोलो। सोचिए उस लड़की पर क्या बीत रहा होगा, कपड़ा खोली वो अपना। तो समझिए हम कहाँ हैं। ये इसका कोई सरकार कोई आदमी से मतलब नहीं, इसका मतलब है कि हम लोग पिशाच हैं, हम लोग इंसान के कैटेगरी में नहीं आते हैं।
शांभवी, हिंसा की आड़ में हवस का नंगा नाच हुआ है Manipur में और उसके बाद भी कुछ लोग आ रहे हैं, इसको जस्टिफाई कर रहे हैं। कैसे कोई इस चीज़ को जस्टिफाई कर सकता है कि आप महिलाओं को नंगा करके गांव में घुमाएं और उसके बाद अब इस पर क्या कुछ आगे इस, इन लोगों को सजा देनी चाहिए कानून से ऊपर उठ?
मुझे लगता है ना ये मैंने भी दो कई आर्टिकल्स ऐसे पढ़े जहाँ पे बाकायदा ये प्रूफ दिया गया था कि जब भी कुछ ऐसा दो लोगों के बीच, दो समुदाय के बीच, दो पक्षों के बीच लड़ाई होती है तो उनके लिए सबसे सॉफ्ट टारगेट होता है कि उनके घर की बहन बेटी के ऊपर टारगेट करो, उसकी छीछा लेदर करो, उसके इज्जत को तार तार कर दो। और ये अभी से नहीं हो रहा है, ये पहले 1947 के पार्टीशन के वॉर के समय से ही हो रहा है। अभी हम आप देख लीजिए महाभारत में क्या हुआ था, द्रौपदी की साड़ी उन, उन लोगों ने खोल दी थी और ये उनका रिवेंज था कि तुम्हारे घर की औरत को हम बर्बाद करेंगे। और ये तो उस समय की बात है, उसके बाद भगवान इंटरवीन किए थे। लेकिन अभी के टाइम टाइम में तो जो हमारे जो लीडर्स हैं उन लोगों का काम होना चाहिए था, उन्होंने ऐसा किया नहीं।
अब भारत में ना जो रूल्स होते हैं रेप्स को लेके, जो भी सजा है उसमें भी बहुत तरीके के लूप होल होते हैं। एक तो जो लाइफ इम्प्रिजनमेंट होता है वो बहुत रेयर केसेस होते हैं जहाँ पे कि चलिए लाइफ इम्प्रिजनमेंट किसी का हो गया, लेकिन अगर जो जिंदा भी बच गया है रेप के बाद, जो इस इंसिडेंट के बाद जो लड़की जिंदा बची है, उसमें से तो एक तो मुझे लगता है लापता भी है, वो लोग कह रहे हैं हमें मिल ही नहीं रही है, वो पता नहीं कैसा वहाँ का रेगुलेशन है कि उनको कोई मिल ही नहीं पा रहा है, जबकि वीडियो में वो देख रहे हैं उनको। तो ये चीज़ के बाद भी अगर ये लोग इतने टेकन बैक हैं कि नहीं ठीक है आराम से करते हैं, तो यहाँ पे कुछ लॉ एंड ऑर्डर का बात ही नहीं रहता, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर तब अप्लाई होता है ना जबकि पुलिस वाले लोग के सामने अगर ऐसा हुआ नहीं होता तब, जब वो लोग अपने में लड़ भिड़ के ऐसा कर दिए होते तब। लेकिन पुलिस बैठी हुई है, पुलिस कुछ कर नहीं पा रही है, कैसी निहत्थी पुलिस है ये। और ये लोग जो पिछले कई सारे ऐसे फॉर्मर प्रोफेसर्स हैं, लीडर्स हैं जो कि रिटायर्ड एडवोकेट्स हैं, उन लोग ने कहा कि ये फेलियर लॉ एंड ऑर्डर का सबसे पहले है, अगर वो लोग नहीं उस चीज़ में साथ देते तो ऐसा होता ही नहीं। और उसके बाद वीडियो इतने दिन के बाद वायरल हुआ। अब हम लोग को ये भी सोचना चाहिए ना कि बाकी जगहों पे जो ऐसी सजाएं बनती हैं ना, जहाँ पे फांसी पे लटका दिया जाता है, सर काट दिया जाता है, तो ये बोलने में बहुत खराब लग रहा है, लेकिन ये ही होना चाहिए ऐसे लोगों के साथ। और ये लॉ एंड ऑर्डर के तहत नहीं होगा, क्योंकि अगर लॉ एंड ऑर्डर के तहत होना होता तो ये बहुत पहले हो गया रहता। और निर्भया के वक्त जब यही बीजेपी की सरकार इतना चिल्ला चिल्ला के कह रही थी, रोड पे सब लोग धरना दे रहे थे, तो आज ये सारे लोग इसमें कितनी सहजता से बात कर रहे हैं, कितने आराम से ये लोग सामने आए हैं। और मुझे तो इसमें ये भी याद आ रहा है कि जितने भी पत्रकार लोग बैठ के ट्वीट कर रहे थे, मीम्स डाल रहे थे कि ज्योति मौर्य चली गई पति को छोड़ के, तो पति पत्नी को किचन में रखो, वो लोग के वॉल पे मुझे नहीं दिखा कि इसके मतलब इसके एवज में उन्होंने कुछ लिखा हो ऐसा कि जिससे कि आपको लगे कि आप महिलाओं के साथ हैं। तो मुझे तो लगता है इन सबकी मानसिकता कहीं ना कहीं दबी दबी ऐसी है कि आपको कोई फर्क नहीं पड़ता इतने बड़े मुद्दे से। और ऐसे लोगों के लिए सजा लॉ एंड ऑर्डर में मेरे ख्याल से तो नहीं बचा है, क्योंकि अगर बचा होता तो फिर अभी तक मिल गया होता और ऐसा होता ही नहीं।
मोहित, सोशल मीडिया पर रेप जैसा शब्द अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो उसे बैन कर दिया जाता है, वीडियो को रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है। तो जब सोशल मीडिया रेप जैसे शब्द को इतनी गंभीरता से ले रहा है तो फिर सरकार रेप जैसे शब्द के पीछे जो चीज़ हो रहा है उसको क्यों नहीं गंभीरता से ले रही है? ऐसा कानून क्यों नहीं बना रही है कि लोग रेप सोचने से भी डरें?
हमको लगता है कि कानून नियम सब बहुत बन चुका है, कानून नियम वगैरह हमेशा बनता रहता है। अरे जो पॉक्सो एक्ट बना वो इतना स्ट्रिक्ट है, अब उससे स्ट्रिक्ट क्या बनाया जाएगा? अगर ऐसा नियम तो हम ला नहीं सकते हैं तालिबान के जैसे कि इसको पकड़ो हम गोली मार देंगे, इसलिए नहीं ला सकते हैं क्योंकि हो सकता है कि हमारे ऊपर कोई गलत इल्जाम लगा तो हम गोली मार देंगे। तो कानून कहता है कि प्रूफ करने का चांस तो दिया जाएगा कि तुम सही हो कि गलत हो, लेकिन हाँ जहां प्रूव हो रहा है, सब कुछ दिख रहा है, उसमें देरी नहीं होनी चाहिए। अब मणिपुर का जो है ना वो जो मतलब जियोग्राफिकल जो वहां का एरिया है ना उसको अच्छा है समझिए, वो बिहार, उत्तर प्रदेश, इसके सब मैदानी इलाका नहीं है। वहां पर सेना के बारे में कहा गया कि वहां पर पहुंच नहीं पाई।
आज से दो सप्ताह पहले हम एक रिपोर्ट पढ़े कि इंडियन आर्मी गवर्नमेंट को कहती है, होम मिनिस्ट्री को कहती है कि आप जो स्पेशल पावर एक्ट है उसको लागू कीजिए, नहीं तो हम नहीं जाएंगे। अब सेना क्यों कहती है? क्योंकि वहां पर जो कुकी और meitei लोग हैं वो सेना के जवानों पर जाकर सिविल कोर्ट में एफआईआर करते हैं। अब सेना के जवान एफआईआर उनके ऊपर होता है तो वो बेचारे फंस जाते हैं वहां पर कानूनी बखेड़ा जो होता है उसमें। सेना कह रही है कि उनको वकील तक नहीं मिल पा रहा है। अब सेना कह रही है कि जो आर्म्ड स्पेशल जो उनका पावर एक्ट है उसको लागू कर दीजिए, तब हम कार्रवाई करेंगे, नहीं तो हम जहां जाएंगे वहां पर आप मजिस्ट्रेट को भेजिए साथ में, क्योंकि हमारे ऊपर गलत आरोप लग रहा है। अब सेना का दिक्कत क्या है कि अगर ये पावर एक्ट अगर जो स्पेशल है इसको गवर्नमेंट लागू कर देगी, जो Manipur में कल तक लागू था, कल तक मतलब कि कुछ महीना पहले तक, लेकिन केंद्र सरकार को लगा कि अब पूरा माहौल शांत हो रहा है तो धीरे धीरे एक एक इलाके से उसको हटाया जाने लगा। उसके बाद माहौल बिगड़ा। अब वो नियम लागू था तो क्या होता था, सेना के ऊपर कोई सवाल नहीं उठा सकता है। हम सड़क पर चल रहे हैं, सेना का जवान हमको गोली मार दिया, हमारा कोई औकात नहीं है, कोई हैसियत नहीं है कि हम जाकर किसी भी कोर्ट में, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो चाहे वो हाई कोर्ट हो, कहीं जाकर हम एफआईआर नहीं कर सकते हैं। कोई सवाल नहीं सेना से, वो मार दिया मार दिया, आप गलत है कि सही है इसका कोई सवाल नहीं। अब Manipur के लोगों को गवर्नमेंट ने सोचा कि अब मानवाधिकार का आवाज उठता था तो सरकार उसको हटा दी, कहा गया कि उसको हम हटा रहे हैं क्योंकि माहौल शांत हो रहा है। लेकिन अब इसके बाद माहौल बिगड़ा। अब सेना की दिक्कत यही है कि सेना वहां पर करे तो करे क्या, उसके ऊपर आरोप लगता है। दूसरा चीज कि बिहार में अगर सेना है चाहे पुलिस से काम करती है तो यहाँ पर आम आदमी है और सेना है। वहां पर क्या है कि भारत सरकार का और बहुत सारे meitei ग्रुपों का, कुकी ग्रुपों का अलग अलग समय पर समझौता हुआ है, कुछ ना कुछ उनसे ट्रीटी साइन हुआ है कि आप ऐसा करेंगे ऐसा नहीं करेंगे, उनको कुछ विशेषाधिकार प्राप्त है। इन तमाम चीजों के लफेड़े में ये तमाम चीजें फंस जा रही हैं। वहां पर कुछ विशेष तौर पर अब तक हो नहीं पा रहा है।
शशांक, Manipur में लड़ाई दो जातियों के बीच हुई, वर्चस्व की लड़ाई में महिलाओं को घुसा दिया गया। जो महिलाओं के साथ हुआ है वो पूरी दुनिया देख रही है और उसके बाद भारत के हर एक व्यक्ति पर सवाल उठाया जा रहा है कि यहाँ के लोग कैसे हैं, क्या यही विश्व गुरु बनेगा हमारा देश?
ये सबसे पहले तो महिलाओं को समझा जाता है कि घर की इज्जत होती है। जब भी कुछ होता है तो कहा जाता है कि उनके घर की बेटी उठा लो। आप आमतौर पे भी अगर गांव में जाएंगे तो कोई किसी को पैसा दिया रहता है तो कहता है कि अपनी बेटी को भिजवा देना, यानी वो उसकी इज्जत उतार रहा है। तो उसी तरीके से ये घटना Manipur में अभी जो हुई है, इसके पहले बिहार में हुई थी। 2018 में आरा में हुआ था ये घटना। एक लड़के का शव मिला था रेड लाइट एरिया में, उसके गार्जियन रेड लाइट एरिया में जाते हैं, एक महिला को पूरा कपड़ा उसका खुलवा के पूरे मार्केट में घुमाते हैं, वीडियो बनाते हैं, लाइव वीडियो करके Facebook पर लाइव करके और पूरा दिखाते हैं। उसके बाद तुरंत केंद्र सरकार जो है वहाँ की सरकार बिहार सरकार को कहती है कि एक्शन लीजिए। शाम होते होते नीतीश कुमार एक्शन लेते हैं और कम से कम पंद्रह लोगों को गिरफ्तार किया जाता है, गिरफ्तार करके सजा सुनाई जाती है। लेकिन समझिए कि Manipur की घटना, ये घटना एक महीना पहले की है और उसके बाद कोई एक्शन नहीं लिया जाता है। थाने में जो है, थाना जो है वहां तक केस नहीं पहुंचता है, महिला कहीं और थाने में जाकर केस करती है, फिर वहां से इस थाने में केस आता है, पुलिस के सामने सब कुछ होता है। लोग सोचते हैं ना कि महिला को अगर हम सड़क पे उतार देंगे या उनका कपड़ा खोल के रख देंगे तो उस गांव वाले और उस घर वाले का इज्जत जो है वो उतर जाएगा। आज देख रहे थे एक मानसून मानसून सत्र चल रहा था और वहां पर जो लड़के हैं ना वो कपड़ा खोलकर प्रदर्शन कर रहे थे। तो मध्य प्रदेश पुलिस ने उनको इसलिए गिरफ्तार कर लिया कि वो समाज को मतलब दुर्व्यवहार कर रहे हैं समाज के साथ, महिलाएं क्या सोचेंगी। लेकिन Manipur में जो हुआ, महिलाओं को नंगा करके घुमाया गया, ये इसलिए क्योंकि उस गांव का, उस घर वालों का इज्जत चला जाए। महिलाएं घर की इज्जत होती हैं। आमतौर पर लोग कहता है कि बेटी जो होती है बाप की पगड़ी होती है, बेटी की अगर इज्जत उतर जाए तो बाप की पगड़ी उतर जाती है। उसी तरीके से अगर महिलाओं को दुर्व्यवहार हो जाता है महिलाओं के साथ तो समाज का इज्जत उतर जाता है। तो उसी तरीके से उन लोगों ने किया कि चलो महिलाओं को निर्वस्त्र कर देते हैं, घुमा देते हैं तो समाज का इज्जत उतर जाएगा।
पता है हम लोग दो महिलाओं पे बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनका वीडियो वायरल हो गया। हम बीबीसी का एक रिपोर्ट पढ़ रहे थे तो दिल्ली में कई सारे लोगों को रेस्क्यू करके लाया गया है। कई सारी लड़कियां जो बता रही हैं कि हमारे साथ वहां पर आया गया तो आईडी कार्ड देखा गया, पता किया गया कि ये लड़की किस जात की है, ये लड़का किस जात का है, और जो विशेष जात का है मतलब जो ग्रुप आया था उससे दूसरे जात का, उसको अलग किया गया, बाकी सबको छोड़ दिया गया और उन लड़कियों के शरीर पर कूदा गया, मतलब कि उसको पहले लात से मारा गया, वो जब नीचे गिर गई तो उसके शरीर पर एक एक करके लोग कूद रहे थे, मतलब एक दरिंदगी की हद कर दी गई। और उन लोगों को सेना बाद में जाती है, वहां पर रेस्क्यू करती है, उनको इलाज के लिए बाद में दिल्ली लेकर आया जाता है। और दिल्ली में आकर वो लोग बता रहे हैं कि इन सारी चीजों के बारे में क्या क्या हो रहा है। वो लड़कियां कहती हैं कि ऐसा नहीं है कि वहां पर लड़के कर रहे हैं, वो कहती हैं कि महिलाएं पीछे जो थी वो हंस रही थी। बीबीसी अपने उस, उस आर्टिकल में लिखता है कि महिलाएं हंस रही थी, उस, उसका रही थी पीछे से कि और करो और मारो इन लोगों को। मतलब कि एक जो जाति वाली लड़ाई है ना, आप समझिए कि जहां पर लड़ाई होता है वहां पर कोई सेंस काम नहीं करता है कि किसके साथ हो रहा है, क्या कर रहे हैं हम। तो वही स्थिति Manipur में इस वक्त पर चल रही है।
इसमें इसमें क्या है ना कि आप इतिहास उठाइए पढ़िए, तो पहले जो लड़ाई होता था वो शंखनाद वाला लड़ाई था कि सुबह लड़ाई शुरू होता था और शाम को छह बजे शंख बजता था तो लड़ाई खत्म। उस वक्त इधर वाला पार्टी उधर जाके खाना खाता था। और आप रामायण महाभारत देखिए, वो वाकई में ऐसा होता था, मतलब एक वक्त के बाद आप किसी को मार नहीं सकते हैं, पहला रूल। दूसरा रूल, ये रूल नियम होता था कि महिलाओं पर कोई हाथ नहीं उठाएगा। आप गौर करते होंगे, आप पढ़ते होंगे जब किसी मतलब वीर आदमी की कहानी तो लिखा होता होगा कि हम निहत्थे पे वार नहीं करेंगे। आप समझिएगा, फॉर एग्जाम्पल म्यांमार में आज से पांच साल पहले भारतीय सैनिक घुसे थे और एक सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था पाकिस्तान के जैसा ही म्यांमार में।
उस म्यांमार में वो इंडियन Manipur के का एक बहुत बड़ा आतंकवादी था, वो आतंकवादी भाग गया था, बाकी सब लोग मर गए थे। उस आतंकवादी को आज से पंद्रह दिन पहले भारतीय सेना ने पकड़ लिया Manipur में और 1200 महिलाएं आकर उसको छुड़ा कर लेकर चली गई, 1200 महिलाएं। लेकिन आप बात समझिएगा, हमको बस लगता है ना कि ये जो समाज है ना, महिला को ढाल का है बड़ा, बहुत इजी टारगेट है। आप समझिएगा, ये जो मोहित जी बोले बिल्कुल सही बात है। मैं मैती महिलाएं, meitei महिलाएं कुकी महिलाओं को मार रही थी और कुकी महिलाएं meitei महिलाओं को। वो लड़ाई महिला पुरुष का नहीं था। लेकिन आप समझिए कि नंगा करके पता है क्यों चलाया गया, काहे कि उसको ये साबित करना था कि हम थोड़ा नीचे दिखा दिए। हम बस इतना जानना चाहते हैं कि इस साबित करने के लिए लड़की का नंगा होना जरूरी है क्या? और उसके बाद इस बात पर डिस्कशन हो सकता है कि भाई सरकार क्यों नहीं संभाल पाई, सरकार का फेलियर है। लेकिन जब मेन बात है ना कि आदमी के अंदर इतना घृणा भरा हुआ है ना कि वो सोचा कि हम लड़की को नंगा कर देंगे। और उससे ही बड़ा बात सुनिए क्या है, सरकार कंट्रोल करना चाहती थी नहीं करना चाहती थी अलग बात है, लेकिन आप समझिएगा ये सिर्फ भाजपा की बात नहीं है। राजस्थान में भी सरकार चल रहा है, मध्य प्रदेश में, राजस्थान और मध्य प्रदेश के पिछले दस दिनों की घटना बता रहे हैं आपको हम। एबीपी के कार्यकर्ताओं ने राजस्थान में, मध्य प्रदेश में एक दलित लड़की के साथ रेप किया। वहां पर भाजपा बोला कि ना ना कुछ नहीं हुआ, और कांग्रेस अपना छाती पीट रहा था। राजस्थान में हुआ तो भाजपा वाला छाती पीट रहा था और कांग्रेस कह रहा था कुछ नहीं हुआ है। तो राजनीतिक पार्टियां किसी की नहीं है। आज तेजस्वी यादव यहाँ प्रदर्शन कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि Manipur Manipur, आ, इनके यहाँ छात्रों का लाठी मारा गया, तिरंगा यहाँ पर छाती पर रख के, तो इनको प्रदर्शन नहीं दिख रहा था, वो भी तो था ना दुख का बात जी। तो ये राजनीतिक पार्टी के लोग किसी भी चीज के नहीं है। हम लोग को राजनीतिक पार्टी पे डिबेट नहीं करना है, हम लोग को इस बात पे डिबेट करना है कि तुम लड़की को नंगा कैसे करवाया। और आज भी जो लोग उसको डिफेंड कर रहे हैं Facebook पर और अन्य सोशल मीडिया साइट्स पर यह कहकर कि यह उसका गलती रहा होगा, तो सोचिए कि कितना विभत्स है वो लोग।
डॉली, जितनी भी बातें आपने सुनी इसके बाद आप खुद को देश में कितना सुरक्षित महसूस करती हैं?
सबसे पहली बात तो हमको समझ नहीं आ रहा कि हम इस पे बोले क्या, क्या ही बोला जा सकता है। इतना गंदा, इतना घिनौना।
शांभवी, जो भी कुछ आपने सुना टेबल पर, इसके बाद आप देश में महिलाओं को कितना सुरक्षित महसूस करती हैं?
सुरक्षित महसूस करती हैं, सबसे बड़ी मतलब घटिया बात ये है कि अभी बैठ के हम लोग यही बात करते हैं कि सुरक्षित हैं हम लोग कि नहीं हैं। ये तो सबसे बड़ा सवाल है कि इतने दिनों तक हम लोग बात कर रहे हैं कि अब तो लड़कियां कितनी आगे बढ़ गई हैं, फेमिनिज्म जो लड़कियां बोलती हैं कि हम फेमिनिस्ट हैं उनसे सबको बड़ी नफरत होती है। तो घृणा जो की शुरुआत बहुत पहले से हो चुकी है, वो उसका कारण बहुत पहले से हो रखा है। गुजरात राइट्स हो या फिर कोई भी वॉर हो, हर जगह उन लोगों के लिए ये एक औजार होता है कि किसी औरत के साथ कुछ ऐसा कर दो क्योंकि उनके लिए वो एक कमज़ोर तबका है, उसके साथ कुछ ऐसा कर दो कि बाकी के लोग नज़र झुका लें, वो लड़की कुछ बोलने करने लायक ना रहे। तो सेफ्टी की जहाँ तक बात है तो बिल्कुल मतलब अभी तो लग रहा है कि वापस से ज़ीरो से शुरू करना पड़ेगा शायद हम लोगों को, ज़ीरो से हर चीज़ के लिए बोलना पड़ेगा शायद हम लोगों को। और ये जो ढकोसला लेके लोग बैठ के कैंडल मार्च करते हैं, इन लोगों को कतई कोई मतलब नहीं है, कतई कोई उन लोगों को फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि अगर उन लोगों को फ़र्क पड़ रहा होता तो बहुत सारे छोटे छोटे चीज़ों पे कब का रोक लग गया रहता और कब का उसके ऊपर काम किया जा रहा होता। तो सेफ्टी की तो कोई बात ही नहीं है और उस पर कुछ बोलने लायक भी नहीं है रियली। मतलब ये जो वीडियोस वायरल हुए हैं या ये जो वहाँ पे हो रहा है जिस तरीके से ये लोग कर रहे हैं, वो इसके बारे में बात करने के लिए हम लोगों हम लोगों के लिए बहुत ट्रॉमेटिक है। लड़कों के लिए तो होगा, जाहिर सी बात है, अगर कोई संवेदनशील इंसान है तो उसके लिए होगा, लेकिन लड़कियों के लिए ऑल द मोर ज़्यादा ट्रॉमेटिक है, तो इसलिए उसके उसको बोलने के लिए शब्द भी नहीं मिल रहे हैं।
प्रशांत, Manipur में जो हुआ वो अभी से नहीं हो रहा है, चार पाँच महीने से वहाँ हो रहा है। जब कल एक पत्रकार वहाँ के मुख्यमंत्री से सवाल पूछ रही थी कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो वो उसको चुप करा रहे थे और कह रहे थे कि आप आकर यहाँ पर ज़मीनी हकीकत देखिए, यहाँ पर एक नहीं एक वीडियो वायरल हुआ तो आप उस पर सवाल उठा रही हैं, यहाँ पर कई महिलाओं के साथ ऐसा हो रहा है। तो सरकार को ऐसा बोलने में शर्म नहीं आ रहा है? जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं वो जाकर कभी बैंगलोर में मीटिंग कर रहे हैं, कभी दिल्ली में मीटिंग कर रहे हैं, इधर उधर मीटिंग कर रहे हैं, चुनाव की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन वो ये नहीं सोच रहे हैं कि उनकी देश की महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं। और जब उनको वोट लेना होता है तो आकर चिल्ला चिल्ला कर कहते हैं कि हम आपकी सुरक्षा करेंगे, आप हमारी सरकार आने दीजिए देश में।
दो तीन बात है। एक तो हमको लगता है कि समझिएगा, बीरेन्द्र सिंह मतलब नहीं होता है कि आदमी अब क्या करे, मजबूर हो जाता है, तो मजबूरी में आदमी को झूठ बोलना पड़ता है, तो झूठ बोल रहे हैं कि भाई बहुत कुछ हुआ है, ये देखो को। लेकिन सबसे बड़ा बात हमको इस बात का बहुत ज्यादा दिक्कत है कि प्रधानमंत्री को कम से कम उनासी दिन का वेट नहीं करना चाहिए था, ठीक है। एक और बात समझिएगा, सरकार वहां पर इंटरनेट बैन की हुई थी, आप सब बात को अगर मिलाइए, सरकार को ही पता था कि वहां पर हो रहा है। एक बात इसमें हम ये कहेंगे कि फॉर एग्जाम्पल सरकार ने जाकर उस लड़की के साथ ऐसा कुछ नहीं किया, लेकिन सरकार इसलिए दोषी है कि सरकार जानती थी कि ये सब हो रहा है। सरकार अगर चाहती, फॉर एग्जाम्पल हम नहीं जानते हैं स्पेशल एक्ट का, अरे हमको क्या है, मोहित जी को स्टोरी किए कि वो लड़का आदमी बोला कि हम करगिल में देश का रक्षा किए और हम अपनी बीवी का रक्षा नहीं कर पाए। तो आप सोचिए ना कि वो आदमी जब बोल रहा होगा तो उसका मनोस्थिति क्या होगा, वो कितना मतलब पीड़ा से गुजर रहा होगा। तो वहां पर हमको लगता है कि सरकारें गलत हो जाती हैं। आपको कुछ ना कुछ ऐसा इंतजामात करना चाहिए था, आपको जब मालूम था कि ये सब हो रहा है तो आपको इसका ख्याल रखना चाहिए था। इसके अलावा बात एक बहुत गौर करने वाला बात है कि ज्योग्राफिकल एरिया का बात मोहित जी बोले, फॉर एग्जांपल हम चाहें कि पटना का रास्ता कहीं से काट दे तो नहीं काट पाएंगे, लेकिन वो चाहे कि पुलिस मेरे पास नहीं पहुंच पाएगा किसी गांव में तो कर देगा। क्यों? क्योंकि पहाड़ का एक पत्थर डाल देगा, आप आगे नहीं बढ़ पाइएगा तो कुछ मतलब ही नहीं बनता है। लेकिन फिर भी मतलब जो सरकार है वो एकदम इस तरीके से मतलब निढाल सोई हुई थी। एक बात और है इसमें, यही काम अगर किसी हल्का सा और आगे क्षेत्र में हुआ रहता ना तो पूरा देश जल रहा होता, अभी पूरा देश उसका इस पे ओपिनियन दे रहा होता। लेकिन इस वीडियो के वायरल होने के बाद भी अगर कई कई तबके ऐसे हैं जो नहीं बोल रहे हैं, सिर्फ इसीलिए क्योंकि पता है बहुत कटा हुआ जगह है, नॉर्थ ईस्ट जो है ना बहुत कटा हुआ जगह है। आप वो छह बहनों का राज्य कहा जाता है, उनके बारे में सात बहनों का, उनके बारे में कोई जानता नहीं है बहुत लोग। तो दिक्कत यही है और ये इसी दिक्कत का फायदा सरकार ने उठाया कि हम नहीं भी बोलेंगे तो क्या हो जाएगा। लेकिन आज परिणाम समझिएगा कि अब जब विदेश का अखबार सब छापेगा, छापेगा और या लिख के रख लीजिए छापेगा और छापेगा, अब छप गया होगा, लेकिन बात यह है कि अभी सब कुछ सामने नहीं आया है। आप दस दिन रुकिए और दस दिन बाद विदेशी जब रिपोर्टर सब रिपोर्ट करेगा तब देखिए आप भारत का इज्जत कितना बढ़ता है। तो इस बात का बहुत हमको इशू है, इस बात का बहुत दिक्कत है। और इस बात में भी ये बात हमको है कि आप बात समझिए, देखिए हम हम पागलों की तरह भावना में बहकर ही नहीं बोल देंगे कि सरकार करवा दिया, नहीं, सरकार वो आदमी का जाति का लड़ाई था, इसमें हम खुल के बोल रहे हैं। लेकिन हमको बस इस बात से दिक्कत है कि आपको पता था कि लड़ाई हो रहा है और वो लड़ाई आज का नहीं है, बहुत दिन से हो रहा है, तो आपने क्यों नहीं किया, आपने क्यों नहीं मामले को इतना अपने का वश में कर लिया। और सुनिए, अगर आप नाकाम है तो आप इस्तीफा दे दीजिए, कहिए कि हम सरकार चलाने के लायक नहीं है, आपसे सवाल नहीं पूछा जाएगा।
ये जो बाहर की मीडिया की बात हो रही थी, मैंने आज ही एक आर्टिकल देखा जहाँ पे लिखा हुआ था कि इंडिया एक ऐसा कंट्री है जहाँ पे किसी भी चीज़ का बदला लेने के लिए वहाँ की औरतों का इस्तेमाल होता है। उसका मतलब वही था उस हेडलाइन का। और ब्रिटिश पार्लियामेंट और हर जगह लोग इसके बारे में बात कर रहे हैं और कहीं पे भी कुछ अच्छी बात नहीं हो रही। तो ये लोग जो चौड़ में आके बोलते हैं कि हमारे प्रधानमंत्री के कारण भारत जो है वो मैप पे अब दिखने लगा है, पहले दिखता भी नहीं था। तो ये बहुत सिंपल सी बात है कि भले वो उन्होंने कुछ किया हो या ना किया हो, लेकिन जो आदमी किसी चीज़ का, का क्लास का मॉनिटर होता है ना, तो जब बच्चे जब झगड़ा करते कुछ भी होता है तो वो भले उस लड़के ने पार्टिसिपेट नहीं किया उस लड़ाई में, लेकिन मॉनिटर से सवाल पूछा जाता है। तो अगर आप एक पूरे देश को जला रहे हैं और आप बोल रहे हैं कि हम ये लॉन्च कर रहे हैं वो लॉन्च कर रहे हैं, तो पहले तो बेसिक से शुरू करिए। जो बोलते हैं कि बेटी को हम लोग कितना सेव करना चाहते हैं, अपने बेटे को हम लोग सुधारेंगे, तो इसी देश का हिस्सा है ना Manipur, और उसी देश की बेटियां हैं जिनके साथ ऐसा हुआ है।
शशांक, आखिरी सवाल आपसे रहेगा कि जो भीड़ ने किया उसके लिए कानून में क्या सजा है, क्या सजा मिलेगी उन लोगों को?
देखिए, सबसे पहले तो जो केस दर्ज हुआ है, हत्या का केस दर्ज हुआ है, 302 लगा है, उस फिर तीन सौ चौवन लगा है महिला के साथ छेड़छाड़ करने का, उसके बाद तीन सौ छिहत्तर लगा है जो कि बलात्कार का है, और उसके बाद महिला को घायल करने का ये जो केस दर्ज हुआ है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि केस दर्ज हो गया है, गिरफ्तारी एक व्यक्ति की हुई है, वहाँ की सरकार, पहले वहाँ की पुलिस ने कह दिया कि ऐसा कुछ नहीं हुआ था, फिर गिरफ्तारी हुई। और अब सबसे बड़ा सवाल ये है ना कि मैं लोकसभा सुन रहा था, राज्यसभा मानसून सत्र चल रहा है, मानसून सत्र में ना हंगामा हो रहा है और विपक्ष जो है ना वो कह रहा है कि प्रधानमंत्री आए, सदन में बातचीत करें।
Manipur के बारे में, लेकिन कोई बात करना नहीं चाह रहा है। हंगामा हो रहा है, सदन जो है पूरा आवारा हो चुका है, बिल्कुल Manipur पर चर्चा हो ही नहीं रही है, कोई चाहता ही नहीं है कि Manipur पर चर्चा करे। अध्यक्ष अपनी कुर्सी पर बैठकर कह रहे हैं कि Manipur पर चर्चा कर लीजिए, जरूरत है Manipur पर चर्चा करने के लिए, और विपक्ष पोस्टर पर लिखकर कि प्रधानमंत्री सदन में आए, Manipur पर चर्चा करे, ये पोस्टर लेकर सदन में हंगामा कर रहा है, इसके बजाय कि वो सदन में Manipur के लिए आवाज उठाए। और सदन और पक्ष के जो सांसद हैं वो कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री ने तो कह ही दिया कि एक्शन लिया जाएगा, अब क्यों हंगामा कर रहे हैं। तो बस हो गया चर्चा, सदन में मानसून सत्र चल रहा है, अगर इस पर चर्चा होती तो शायद Manipur अब तक चल नहीं रहा होता।
कंक्लूड करते हैं, मोहित आपसे शुरुआत करेंगे कि कैसे ये सब चीज़ खत्म होगा।
सबसे पहली बात कि कांग्रेस पार्टी अपना छाती पीट रही है, लेकिन अब रिकॉर्ड देखेंगे तो 2008, 2011 जब उनका भी सरकार था, फिर भी हर हर साल वहां पर सैकड़ों आम लोग मारे जाते थे, जैसा कि इस साल मारे गए, और सैकड़ों सेना के जवान मारे जाते जाते थे, जैसा कि इस साल मारे जा रहे हैं। तो ये कोई नया बात Manipur के लिए नहीं है। अब आइए कि चर्चा क्यों नहीं हुआ और कैसे सब ठीक होगा। हमको लगता है कि नहीं होता, कुछ लोग मानवाधिकार को समझता ही नहीं है, लायक ही नहीं होता है कि मानवाधिकार हमको मतलब हमको मिलना चाहिए। जैसे सेना के ऊपर जो नियम था ना कि उनको उसको स्पेशल पावर मिला था, वो था तो सब शांत था, वो हटा तो उन लोग को मन में वो आ गया कि क्या है, हम लोग आपस में लड़के फरिया लेते हैं कि कौन कितना जमीन छेका ले। मतलब लड़ाई तो यही है कि हमारा प्रभाव कि तुम्हारा प्रभाव। अब गांव में क्या होता है, दो अगर गोतिया पटदार जब लड़ता है तो इसलिए लड़ता है कि एक जमीन हम छेका ले, अगर जमीन वो छेका ले। तो ऐसे ही वो या कुकी या meitei है, दोनों लड़ रहा है कि वो कह रहा है कि इसका जो नौकरी का दस परसेंट का कोटा है वो हम छीन ले, वो कह रहा है कि तुमको लेने नहीं देंगे, वो कह रहा है कि इसका जो इलाका है उसको हम कब्जा कर ले, अब वो सोच रहा है कि इसका इलाका हम कब्जा करें। अब इसी बात की लड़ाई है। अब वो रुकेगा कैसे? तो सबसे पहली बात कि जो अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर है ना, अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर पर अगर सब कुछ ठीक कर लिया गया तो 60 से 70 प्रतिशत तमाम लोग कह रहे हैं कि प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि जो कुकी लोग बाहर से आ रहे हैं वो आकर हमला करते हैं, वापस म्यांमार भाग जाता है, बांग्लादेश भाग जाता है, भारत की सेना कुछ कर ही नहीं पाती। और आप समझिए कि बिहार नहीं है कि सड़क सड़क दौड़ाकर सेना पकड़ लेगा, अरे वो पहाड़ है, जंगल है, कुछ पता नहीं है, ड्रोन हेलीकॉप्टर घूम रहा है फिर भी नहीं दिख रहा है कि नीचे जंगल में पेड़ के नीचे कौन है क्या नहीं है, कुछ पता ही नहीं है। वो जंगल जंगल आता है सौ लोग, यहाँ पर पेट्रोल बम फेंक कर बम फेंक कर मार कर दस लोगों को भाग जाता है फिर दूसरा देश में। तो ऐसा वाला स्थिति वहां पर है। तो इसको कंट्रोल करना इसीलिए बड़ा मुश्किल है। और जब इंटरनेशनल बॉर्डर ठीक हो जाएगा तो आधा से ज्यादा समस्या सॉल्व हो जाएगा।
जी, बिल्कुल सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए। अगर सरकार ध्यान देगी तो शायद ऐसा नहीं होगा। और सर ने कहा कि इंटरनेशनल बॉर्डर को अगर ठीक कर दिया जाए, बाहरी लोग जो आ रहे हैं, बाहरी लोग आकर झगड़ा लगाकर चले जाते हैं। होता क्या है ना, जब दो लोग आपस में लड़ते हैं, जब दो भाई आपस में लड़ते हैं, तो बाहरी लोग क्या करते हैं, आकर और कान भरकर चले जाते हैं कि वो लोग लड़ते रहें और वो अपना मजा लेते रहें। वैसे ही हो रहा है, बाहर से लोग आ रहे हैं, झगड़ा लगा रहे हैं और फिर चले जा रहे हैं। तो इस पर सरकार को ध्यान देना चाहिए और ख़ास करके देश के प्रधानमंत्री को ध्यान देना चाहिए, वहाँ के मुख्यमंत्री से बात करना चाहिए। जब वहाँ के मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि ऐसा हमेशा हो रहा है तो अपनी कुर्सी से इस्तीफा दीजिए, राष्ट्रपति शासन लागू हो और फिर कार्रवाई हो। तो वैसा हो, अगर हो तब जाकर सब सही होगा।
मुझे लगता है कि सबसे पहले लिच्चड़ और ये ये जो घिनौने मानसिकता के तरीके के लोग हैं ना, उन लोगों के ऊपर काम करना चाहिए। और मतलब आप देखिए ना, कुछ भी गलत होता है तो सबके कमेंट बॉक्स में उनकी माँ, बहन, उनकी वाइफ, ये सबको पकड़ पकड़ के लोग गाली देते हैं, गाली में भी घिनाते हैं यही बोल बोल के। तो उनकी सोच ही यही है कि आपको आपकी मतलब आपके पास जो महिला है ना उसको लेके कुछ घटिया बोले। और ये सिर्फ लड़के नहीं करते, कई लड़कियां और कई औरतें भी हैं जो ऐसी ही चीज़ें करती हैं। तो इसके ऊपर कुछ ऐसा, कुछ तो ऐसा होना चाहिए ना जो उ, उनका दिल दहलना चाहिए, क्योंकि अभी ये सोचने की बात है कि जो लोग अब उसके बाद बचे भी हैं ना, वो नहीं नॉर्मल लाइफ जी पाएंगे। उन, वो रात में नींद भी नहीं, जो सुन रहा है वो नहीं, वो ट्रॉमेटाइज हो जाएगा, वो आदमी इतना परेशान रहेगा कि उसको सोच सोच के डर लगेगा कि कब क्या हो जाए। कभी किसी के बारे में उल्टा बोल के किसी दो लोग के बीच में लड़ाई हो गई तो अब तो ये ऐसा हाल हो जाएगा कि आप कुछ भी कर दीजिए वहाँ की बेटी के साथ, लड़की के साथ, उनकी पत्नी के साथ, उनकी माँ बहन के साथ। तो ये कुछ ऐसा होना चाहिए जिससे कि वो लोग, क्या होना चाहिए वो तो पता ही नहीं चल रहा है अभी, क्योंकि ऐसे मानसिकता के ऊपर कुछ जवाब ही नहीं है जिससे कि लोगों का दिल दहले। अब अब ऐसे कदम की शायद से ज़रूरत है, क्योंकि वो लोग भी उतने नीच गिर चुके हैं, इतना नीचा गिर चुके हैं ना कि उनके लिए कुछ वैसा ही उपाय चाहिए।
मतलब इन तीनों आदमी की बात से हम पूरा सहमत हैं, हम इसमें नया ही ऐड कर दे रहे हैं। परसों मेरा लड़ाई हुआ था, बाहर एक अंकल थे बूढ़े बूढ़े, उनको बोले कि आवाज़ मत करिए, आवाज़ करने लगे। तो हम उनको पहला स्टेटमेंट यही बोले थे कि आप मेरे बाप की उम्र के हैं, आपको कुछ बोलेंगे तो पूरा मोहल्ला कहेगा कि हम बहुत आवारा किस्म के हैं। तो ये मेरा संस्कार था कि हम, अगर वही कोई मेरे उम्र का होता तो हम उसको एक एक थोड़ा मार दिए होते, हम बीस को लोग हैं यहाँ पे जाके मारते, क्या कर लेता उनको। लेकिन ये संस्कार था कि नहीं वो बुजुर्ग हैं तो उनको नहीं छुएंगे। तो हमको लगता है ये संस्कार एक तरीके से एक आदमी होना चाहिए कि अगर कोई महिला है आप वहाँ से चुपचाप हट जाइए। अगर हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है कि अरे सेना महिला को नहीं मारा ना, आतंकवादी छुड़ा के ले गई, ये हमारे सेना का संस्कार था, बहुत बुरा हुआ भाई, लेकिन क्या महिला को मार देता क्या? नहीं, हम हमने ये सीखा है कि महिला अगर वन परसेंट गलत भी हो जाए तो हम वहाँ मुंह उठा के चल जाएंगे। ये अपने बच्चों को सिखाइए, अपने माँ बाप जो है वो कोई विश्व के कहीं भी माँ बाप हों, बताइए कि आपके पास आपकी बहन, आपकी बेटी, आपकी बीवी, आपकी दोस्त या कोई अनजान महिला है तो आप उनका कद्र करिए, आप वहां से हट जाइए। लड़ाई हो, झगड़ा हो, मारा पीटी हो, कुछ भी हो, तो आप बात करिए जहां बात करना है, आप उनको बीच में मत लाइए। और जी आप खिलवाड़ कर रहे हैं, आप दिखा रहे हैं और ये भी दिखा रहे हैं कि आपने क्या सीखा है। तमाम नियम कानून जो ये म्यांमार का बॉर्डर के बाद मोहित जी बोले, बहुत परफेक्ट बात है। ये सब कुछ करने के बाद ये अंदर जहन में होना चाहिए कि आपके सामने महिला है, अगर वो कुछ भी हो जाए आप वहां से हट जाइए, आप कुछ गलत मत करिए।
देखिए, सबसे पहले 2 से 3 चीज़ों की ज़रूरत है जो लोगों को समझना होगा। सबसे पहले परिवार काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। एक तो संस्कार देता है, वो बताता है कि आपको माँ बहन की गाली ही नहीं देनी है, क्योंकि जो व्यक्ति माँ बहन की गाली दे रहा है वो माँ बहन की रिस्पेक्ट कभी नहीं कर सकता। दूसरा, परिवार की का बात हमने इसलिए कहा क्योंकि हमारे देश के प्रधानमंत्री सिर्फ माँ थी उनके परिवार में। अगर बेटी रहती, बीवी रहती या और भी परिवार बड़ा रहता तो वो समझ सकते थे कि जो लड़की के साथ होता है या लड़के के साथ भी होता है, परिवार के ऊपर जब कुछ होता है तो उस परिवार पर क्या गुजरता है। इसलिए हमने कहा कि परिवार काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और तीसरी बात लड़कियों के लिए है, क्योंकि अब ये शुरुआत हो चुकी है, आप ये मत समझिए कि आपके साथ नहीं होगा, तो आपको हमेशा बोल्ड रहने की ज़रूरत है। आप किसी पर विश्वास मत कीजिए, अगर कोई आपको छूता है तो आप इतनी हिम्मत रखिए कि आप उसका हाथ पकड़कर मरोड़ सकें। बाकी अगर आप नहीं, आप बहुत कमज़ोर हो जाएंगी तो ऐसे जो मामले मणिपुर में हुए हैं वो बिहार में होंगे, वो दिल्ली में होंगे, वो मुंबई में होंगे, हर जगह दरिंदे बैठे हुए हैं। तो आपको अब सख्त होने की ज़रूरत है। और बाकी हमारी जो सरकार है उस पर हम अभी भी भरोसा करेंगे और हम आशा करेंगे कि वो ऐसे दरिंदों को सजा ऐसा देगी कि उसके बाद लोग रेप नाम से लड़कियां नहीं बल्कि लड़के भी डरेंगे। बाकी जो भी दर्शक देख रहे हैं, आप क्या कहना चाहते हैं इस मुद्दे पर, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगले हफ्ते नए मुद्दे के साथ आपके सामने हम हाजिर होंगे। धन्यवाद।